जैस्री कृष्ण मित्रों फिर एक बार बहुत-बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का आज हम बात करेंगे कुम्भ राशी के वारे में कुम्भ राशी के राशी फल की चर्चा करेंगे और कुम्भ राशी के राशी फल में चंद्रमा कुम्भ राशी में प्रबेश करेंगे तो इन दो दिनों में कुम्भ राशी वालों को चंद्रमा के गोचर के जो की वो आपके प्रथम भाव कुम्भ राशी में गोचर करेंगे उसके क्या प्रणा मिलेंगे इस बारे में चर्चा करेंगे और ये एक योग बनाएंगे जिसे बोलते हैं गजकेसरी योग तो गजकेसरी योग बनेगा जो की काफी सुभ योग माना जाता है ये गोचर में बनेगा कुम्भराशिवालों की कुंडली में गज के स्रीयोग जिस व्यक्ति की जन कुंडली में ये सुभयोग बनता है उसको जीवन में सफलताय प्राप्त होती है और ऐसा जातक विभीन छेत्रों में नाम और लोग प्रिता प्राप्त करता है साथी साथ धन के मामले में भी ऐसे लोग काफी अच्छे रहते हैं कभी परिशान नहीं रहते हैं और जन कुंडली में गज के स्रीयोग जब बनता है जब गुरू और चंद्रमा की उति होती है यानि जब रहश्पत और चंद्रमा आपस में संबंद बनाते हैं तो गज के स्र योग बनता है और कुम राशिवालों के प्रथम भाव में बनेगा तो आपकी समाद में मान प्रतिष्ठा बढ़ती है धन संबंधी परिशानिया दूर होती है लेकिन कई बार इस योग के उतने सुफ़र प्राप्त नहीं हो पाते इसका करण आपके कुंडली में किसी ग्रह क खराब स्थिती या फिर चंद्रमा ब्रस्पत के कमजोर होने से भी ऐसा होता है तो चलिए मित्रों राशिफल जान लेते हैं कि कुम राशिवालों का क्या राशिफल रहेगा जब ये गज केसरी योग बनेगा ये राशिफल चंद्राश पर राधारी था यानि मून साइन जिन लोगों को अपनी राशि नहीं पता है वो लोग अपनी जन कुंड्ली में ये देख रहे हैं कि चंद्रमा उनकी किस राशि में है जिस राशि में चंद्रमा है वो ही उनकी राशि है जिनके पास जन कुंड्ली नहीं है वो अपने नाम के पहले अच्छर से अपनी नाम जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राश से देखवा सून सकते हैं इसके प्रणाम कुम्भ राशिवालों को क्या मिलेंगे इस बारे में बात करते हैं आज के दिन आप मांसिक रूप से खुद को मजबूत पाएंगे और चंद्रमा का गोचर आपके प्रथम भाव में है और प्रथम भाव में कुम्भ राशी है और कुम्भ राशी में ही गुरू का गोचर भी है और गुरू की पंचम द्रश्टी पंचम भाव पर है सप्तम द्रश्टी सप्तम भाव पर है और चंद्रमा की दृष्टी जो है सब्तम दृष्टी सब्तम भाव पर है तो गुरू और चंद्रमा की जो सयुक्त दृष्टी है वो सब्तम भाव पर दृष्टी है तो सब्तम भाव विवाह का भाव है साधी का भाव है व्यापार कारोबार भी देखते हैं सब्तम भाव से तो आपको ब्यापार कारोबार में सफलता मिलेगी ब्यापारिक पार्टनर से संबंद अच्छे रहेंगे और ब्यापार कारोबार में ज़्यादा सफलता भी मिल सकती है आपके पत्नी के साथ है निए आपके जीवन साथी के साथ संबंद मधुर होंगे और अगर आपका जीवन साथी कोई व्यापार कारोबार या नोकरी कलता है तो उससे आज के दिन आपको लाब होगा और ये योग जो बनेगा इसके जो प्रणाम होंगे वो बहुत अच्छे होंगे पंचम भाव पर भी द्रष्टी रहेगी गुरू की और वो चंद्रमा के साथ में हैं तो आपको प्रेम समद्धों में भी सफलता मिलेगी शिच्छा में भी सफलता मिलेगी और प्रेमी प्रेम का के साथ आप समय भी बिता सकते हैं चाहे वो फोन पर सोसल मीडिया के थूरू या मिलकर भी विता सकते हैं और कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं, कहीं मिलने का प्लान बन सकता है सिच्छा में भी आपका मन लगेगा, मन में एक आगरता रहेगी और सिच्छा में आप अच्छे प्रणाम पाएंगे आज के दिन और सिच्छा में भी सफलता मिलेगी प्रेम समंधों में सफलता मिलेगी बेर्थ के बात विवास से बचना है इस बात का ध्यान रखना है संतान भी आज के दिन आपकी तरक्की करेगी और संतान से भी आपको ल मिलने वाले हैं कुम्बरा शिवानों को तो पंचम भाव के प्रणाम काफी अच्छे मिलेंगे और सब्तम भाव पर भी दृष्टी रहेगी तो सब्तम भाव के प्रणाम भी अच्छे मिलेंगे और नवम भाव पर भी दृष्टी रहेगी पंचम भाव सिछा का भाव है संता प्रेम समद्दों को आप विवा समंदों में बदलना चाहते हैं, तो आज के दिन, यानि इन दिनों में मतलब जब यह गज़के श्रीयोग बन रहा है, तो आप इस समय पर अपने घरवालों से बात कर सकते हैं, और आपकी बात बन सकती है, तो इस समय पर काफी अच्छे योग रहेंगे और काफी सफलता का दिन है आज के दिन आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी मित्रों सब्तम भाव के प्रणाम तो अच्छे मिलेंगे ही अगर आप व्यापार कारोबार करते हैं, नौकरी करते हैं तो वहाँ आपके पदोन्नती हो सकती है, बेतन बुद्धी हो सकती है इस तरह के प्रणाम तो मिलेंगे ही और नबंभाव पर भी द्रष्टी रहेगी, तो नबंभाव पर द्रष्टी जो रहेगी तो भागे का साथ भी आपको मिलेगा और अगर उच सिच्छा ग्रहन कर रहे हैं, तो उसमें भी सफलता मिलेगी और अगर पिता के साथ भी समंद अच्छे रहेंगे, गुरू के साथ समंद अच्छे रहेंगे आपके बॉस के साथ समंद अच्छे रहेंगे, अगर आप सरकारी नोकरी करते हैं या सरकारी इन लोगों से या गवर्मेंट से जुड़ा हुआ कोई कार करते हैं तो उसमें भी सफलता मिलेगा तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी और आज के दिन आप मानसिक रूप से खुद को मजबूत पाएंगे मानसिक जड़ता के चलते मुश्किल फैसले भी आप आसानी से ले सकते हैं और आपके सभाव में नमरता भी होगी इसलिए सामाजिक इस्तर पर भी आपको अच्छे फल आज के दिन प्राप्त हो सकते हैं साजेदारी के कारोबार यानि ब्यापारिक पार्टनर्शिप में इसरास के लोगों को यानि कुमराज वाले लोगों को लाग मिल सकता है बहुत अच्छी स्थिति है आपका सामाजिक आर्थिक और पारिवारिक जीवन बढ़ेगा स्वास्त अच्छा रहेगा प्रेम में थोड़ी प्रेमी प्रेम का से दूरी हो सकती है लेकिन प्रेम फिर भी अच्छा रहेगा और व्यापारिक दर्श्मोर से तो बहुत अच्छा रहने वाला है आज के दिन आप तन्मन से खुस और प्रफॉलित रहेंगे कारच्छेतर पर दिन के सुरुवात में से लेकर और दोपहर तक मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी इसके बाद संध्या के आसपास आपको आसान कूल रहनी आपकी जैसा सोच रहें बैसे ही प्रणाम आपको मिलेंगे और बैसे ही सफलता आपको मिल सकती है किसी अच्छे कारक्रम में यानि सुब कारक्रम में समलित होने के लिए बाहर जाना पड़ सकता है अच्का दिन ब्यापार में छोटे-छोटे बदलाओं के साथ अधिक भाग दोड़ वाला हो सकता है नौकरी पेशा लोग जो है उनके सहकरमियों में थोड़ा सा इर्थिया का भाव बढ़ सकता है विवाहिस सम्बन तो बहुत अच्छे रहेंगे ही जीवन के साथ तो जीवन साथी के साथ आपकी आत्मेता तो बनी रहेगी और भविश्य की चिंता नहीं करेंगे और आपके जो परिवार के लोग हैं मित्रों के साथ आपकी मुलाकात अच्छी रहेगी और उनके साथ आपके सम्बन भी अच्छे रहेंगे आज आप कोई भी बड़ा निवेश भी कर सकते हैं और बाहरी विक्त से किसी बात पर अंबन हो सकती है तो साथ दानी बढ़ते हैं आपकी मेहनत और परिश्टरम से कोई महत्व पूर्ण कार्य पूरा होगा आपकी योगिता और छंता पर परिवार के सदस से गर्म नहसूस करेंगे जल्दी कामयाभी के चक्कर में किसी अंचित कार्य में रूची ना लें बढ़ना प्रणाम अच्छे नहीं होंगे क्योंकि गुर्देव का गोचर आपके प्रथम भाव में है और वहां पे चंद्रमा का गोचर भी है अपनी मर्यादा का भी ध्यान अबश्य रखें आपका क्रोध पूर्ण वेभार भी आपकी योजनाओं को थोड़ा डगमगा सकता है इसलिए क्रोध पर नियंतर लखें इस बात का ध्यान दखें आर्थिक अपसरों का लाव उठाएंगे सभी शित्रों में प्रुभावी रहेंगे परिवार में अच्छा रहेगा और आप अपने कारोबार को विस्तार करने की भी सोचेंगे आर्थिक मजबूती बढ़ेगी लाव अच्छा रहेगा जीवन सहली में सुधार होगा जोखियों उठाने में आप माहिर होंगे तेजी से कार करेंगे सक्रेता बढ़ेगी शेत्रों में प्रभावी रहेंगे लोग प्रियता का ग्राप आपका बढ़ेगा और परिवार में सुपता रहेगी आर्थिक द्रिश्टिकोर्ट से आज का दिन अच्छा रहेगा लाबदाई रहेगा परिवार का बातावरान आनन से भरा रहेगा मित्रों और परजिनों के स जीवन सैली में सुधार होगा और प्रेम में अपने प्रेमी प्रेम का के साथ समंद अच्छे रहेंगे आप उनका ध्यान भी रखेंगे उनकी उपेच्छाओं पर खरे उतरेंगे मित्रता को बल मिलेगा प्रेजन उसे भेट होगी परस्पर प्रेम बढ़ेगा और जीवन सा किसी प्रोफेशनल कोर्स में दाखिला लेना चाहते हैं उनके लिए भी इस समय पर काफी बेहतर होगा और इस समय पर आपके पहले कीकीगे मिहनत रंग लाएगी जिससे आपको अपने इच्छा अमसार किसी अच्छे संस्थान में दाखिला भी मिल सकता है अगर आप चाहत प्के मामले में भी अच्छा रहेगा लेकिन फिर भी छोटी मोरी स्वाज समस्य से इंकार नहीं किया जा सकता है कोई बी स्वाध समस्य हो्त लापरवाहिः बिल्कुल ना करें और डॉप्टर से परामर्स लें इसमें कोई संदे ना करें आज का उपाय आपको बताते हैं कुम्भ राशिवालों के लिए आपना गरीब मजदूर को किसी जरुद में बेक्ति को उरत की दाल दान कर सकते हैं और पीली बस्तू का दान कर सकते हैं यानि कि जैसे चने की दाल का दान कर सकते हैं केले का दान कर सकते हैं गुरुवार के दिन कर सकते हैं या आज के दिन भी कर सकते हैं इससे भी आपको लाब मिलेगा तो मित्रों आज मैंने आपको कुम राशिवालों के राशिफल के बारे में कुछ चर्चा की ये राशिफल सामाने राशिफल है सभी जात्कों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा बिलकुल भी संभव नहीं है क्योंकि आपकी जन कुणली में ग्रहों की स्थिति और आपकी बरतमान दसा और अंतर दसा और फिर ग्रहों के गोचर की स्थिति इन सभी बातों पर बहुत कुछ निभर करता है इसलिए कोई भी बात आप अमल में लाने से पहले संभन्धि छेत्र के विशे सग्य से सलाह अवश्यले आप सभी स्थ रहें आईश्मान रहें धनवान रहें ऐसी मेरी श्री कुछन भगवान से प्रार्तना है जै श्री कुछन